Hello friends, the learner point पर आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास सेवन्थ के चैप्टर पंद्रह और सोलह के प्रश्नोत्तर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है, भारत का प्रथम नागरिक होता है प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या लोकसभा अध्यक्ष। तो भारत का प्रथम नागरिक होता है हमारा राष्ट्रपति, जो क्या करता है कि राष्ट्रपति ही क्या करता है, राष्ट्र की एकता, अखंडता और सुदृढ़ता के साथ क्या करता है, संपूर्ण राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है। नेक्स्ट प्रश्न, राष्ट्र के शासन का प्रमुख होता है। राष्ट्र के शासन का प्रमुख होता है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल या महान्यायवादी। तो राष्ट्र के शासन का प्रमुख होता है आपका प्रधानमंत्री। नेक्स्ट प्रश्न, भारत में संसदीय लोकतंत्र होने के कारण प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी है? राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री। कि भारत में संसदीय लोकतंत्र होने के कारण प्रधानमंत्री व उसकी मंत्रिपरिषद क्या है कि वह लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। नेक्स्ट प्रश्न, देश की राजनीतिक व प्रशासनिक व्यवस्था में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कौन निभाता है? राष्ट्रपति, महान्यायवादी, प्रधानमंत्री या उपसभापति। तो इसका राइट आंसर आपका होगा प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, शक्तियों के विभाजन का सिद्धांत किस शासन प्रणाली का आधार है? अध्यक्षात्मक, संसदात्मक, राज्यसभा का या राज्य सरकार का? किस शासन प्रणाली का आधार है तो ये शक्तियों का विभाजन, तो ये आपके हैं अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली का। और संयुक्त राज्य अमेरिका में ही क्या है कि अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली को अपनाया गया है। कहाँ अपनाया गया है? यूएसए में। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष, छः वर्ष, तीन वर्ष या चार वर्ष। तो लोकसभा का कार्यकाल आपका होता है पाँच वर्ष।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पीठासन अधिकारी व अन्य मतदान अधिकारी अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है राज्य सरकार द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा या जिला निर्वाचन अधिकारी द्वारा या फिर आपके कोई नहीं। कि पीठासीन अधिकारी व अन्य मतदान अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है तो वो आपके आ जाएगा जिला निर्वाचन अधिकारी के द्वारा। और जो ये पीठासन अधिकारी होता है मतदान अधिकारियों के सहयोग से क्या करता है कि मतदान केंद्र पर मतदान कार्य संपन्न करवाता है। जो पीठासन अधिकारी होता है वो मतदान अधिकारियों के सहयोग से क्या करता है कि मतदान केंद्र पर मतदान कार्य संपन्न करवाता है। तो इनकी नियुक्ति कौन करता है? जिला निर्वाचन अधिकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईवीएम के कंट्रोल यूनिट का प्रभारी होता है कौन से नंबर का अधिकारी होता है? प्रथम मतदान अधिकारी, द्वितीय मतदान अधिकारी या तृतीय मतदान अधिकारी या फिर आपका कोई नहीं। कि ईवीएम के कंट्रोल यूनिट का प्रभारी कौन होता है? तो ये आपके होता है तृतीय मतदान अधिकारी। और यह कहाँ बैठता है? यह द्वितीय मतदान अधिकारी के पास में ही बैठता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसदीय आम चुनाव के लिए मतदान की प्रक्रिया किसके द्वारा संपन्न कराई जाती है? राज्य निर्वाचन आयोग, भारत निर्वाचन आयोग, जिला निर्वाचन आयोग या उपयुक्त सभी। कि संसदीय आम चुनाव के लिए जो मतदान की प्रक्रिया है वो किसके द्वारा संपन्न करवाई जाती है? तो वो आपके करवाई जाती है भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का चुनाव आयोग कितने सदस्यीय निकाय है? तीन सदस्यीय, पांच सदस्यीय, एक सदस्यीय या दो सदस्यीय। तो जो भारत का चुनाव आयोग है वो आपका है तीन सदस्यीय निकाय है। इसमें क्या होता है कि एक तो आपका होता है, इसमें एक तो होता है आपका मुख्य चुनाव आयुक्त, एक आपका मुख्य चुनाव आयुक्त और दो आपके होते हैं इसमें चुनाव आयुक्त, दो आपके होते हैं चुनाव आयुक्त, एक तो मुख्य और दो अन्य चुनाव आयुक्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्थानीय स्वशासन के चुनाव किस आयोग द्वारा करवाए जाते हैं? भारत निर्वाचन आयोग द्वारा, राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा, विधानसभा के द्वारा या फिर आपके संसद के द्वारा।
तो स्थानीय स्वशासन के चुनाव आपके करवाए जाते हैं राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा, जो कौन से पंचायती राज संस्थाएँ हैं और एक आपकी शहरी निकाय है। एक तो है आपकी पंचायती राज स्थानीय स्वशासन में आ जाती है और एक आपकी आ जाती है शहरी निकाय। तो इनके चुनाव किसके द्वारा करवाए जाते हैं? राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ बावन या फिर आपके उन्नीस सौ सैंतालीस। तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? तो ये आपके हुई थी उन्नीस सौ पैंतीस में। निम्न में से भारतीय रिजर्व बैंक के कार्य नहीं है। कार्य नहीं है। बैंकों के लिए बैंक, विदेशी मुद्रा का प्रबंध करना, मौद्रिक प्राधिकारी के रूप में या जनता को ऋण देना। तो कौन सा कार्य नहीं है? तो इसमें आ जाएगा कि जनता को ऋण देना भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है। एक तो इसका कार्य है बैंकों का बैंक है ये, विदेशी मुद्रा का प्रबंध करना, मौद्रिक प्राधिकारी के रूप में कार्य करता है। मुद्रा एक और इसके कार्य हैं, एक ये क्या करता है कि मुद्रा जारी करता है, मुद्रा जारी करना जिसको कहते हैं करेंसी। तो करेंसी को जारी करने का कार्य भी किसका है? आरबीआई का है। और एक आपके ये करता है वित्तीय संस्थाओं का विनियमन व पर्यवेक्षण करना और भुगतान और निपटान प्रणालियों का नियमन और पर्यवेक्षण करना और वित्तीय स्थायित्व को कायम रखना। तो ये किसके कार्य हैं? आरबीआई के कार्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्के व एक रुपये के नोट जारी किए जाते हैं। सिक्के व एक रुपये के नोट जारी किए जाते हैं भारत सरकार द्वारा, राज्य सरकार द्वारा, रिजर्व बैंक के द्वारा या इन सभी के द्वारा। कि जो आपके सिक्के और एक रुपये के नोट होते हैं वो किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? तो वो आपके किए जाते हैं भारत सरकार के द्वारा। और जो नोट होते हैं वो भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जारी किए जाते हैं। जो नोट होते हैं वो आपके किसके द्वारा? आरबीआई के द्वारा जारी किए जाते हैं। और सिक्के और एक रुपये का जो नोट है वो आपके भारत सरकार द्वारा जारी किए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी नोटों पर हस्ताक्षर होते हैं भारत सरकार के, आरबीआई गवर्नर के, मुख्य न्यायाधीश के या भारत निर्वाचन आयोग के? कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जो नोट जारी किए जाते हैं उस पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो वो आपके होते हैं आरबीआई गवर्नर के। तो आपके, आपसे एक प्रश्न है, नीचे कमेंट करके बताना कि वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन हैं और वो कौन से नंबर के हैं। वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन हैं और वो कौन से नंबर के हैं? ये प्रश्न आपके लिए है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना। नेक्स्ट प्रश्न, अल्पकालीन उधार, उधार का स्वरूप है। अल्पकालीन उधार, यहाँ पे उधार नहीं है, उधार है। अल्पकालीन उधार का स्वरूप है debit card, credit card, ATM या फिर आपका चेक। तो अल्पकालीन उधार का स्वरूप है आपका कौन सा कार्ड होता है? ये आपका होता है क्रेडिट कार्ड। कि क्रेडिट कार्ड क्या है कि यह एक अल्पकालीन उधार का स्वरूप है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, किस खाते में जमा राशि पर कोई ब्याज नहीं मिलता? चालू खाते पर, बचत बैंक खाते पर, आवर्ती जमा खाते पर या एफडी पर? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा चालू खाते पर। कि चालू खाते पर जमा राशि जो होती है उस पर कोई ब्याज नहीं दिया जाता है। और बचत खाता क्या है? बचत खाता क्या है? बचत खाता है आपका सबसे लोकप्रिय खाता। बचत खाता क्या है? सबसे लोकप्रिय खाता है। नेक्स्ट प्रश्न, किस खाते को सामान्यतः रेकरिंग डिपॉजिट कहा जाता है? किस खाते को सामान्यतः रेकरिंग डिपॉजिट कहा जाता है? आवर्ती जमा खाता, नियतावधि जमा खाता, बचत बैंक खाता या फिर क्रेडिट कार्ड को। रेकरिंग डिपॉजिट किस खाते को कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? आवर्ती जमा खाता। रेकरिंग डिपॉजिट मतलब आरडी, इसकी शॉर्ट फॉर्म है आरडी और इसकी फुल फॉर्म है रेकरिंग डिपॉजिट। और ये किस खाते को कहा जाता है? आवर्ती जमा खाते को। नेक्स्ट प्रश्न, नियत अवधि जमा खाते किस नाम से जाने जाते हैं? Recurring deposit, fixed deposit, RTGS या एनईएफटी। नियतावधि जमा खाते किस नाम से जाने जाते हैं? तो ये आपके जाने जाते हैं फिक्सड डिपॉजिट, जिसको बोलते हैं एफडी।
और रेकरिंग डिपॉजिट क्या है? आरडी, जिसको कहते हैं रेकरिंग डिपॉजिट, आवर्ती जमा खाते को। और नियत अवधि जमा खाते को आपके क्या कहते हैं? फिक्स्ड डिपॉजिट, यानी कि एफडी। नेक्स्ट प्रश्न, भारत में बैंकों में कितने प्रकार के खाते खोले जा सकते हैं? चार प्रकार के, पांच या तीन या फिर आपके सात। कि भारत में बैंकों में कितने प्रकार के खाते खोले जा सकते हैं? तो इसका राइट आंसर है आपका चार प्रकार के, और जिनके नाम हैं, एक तो आपका आता है चालू खाता, एक आपका आ जाता है बचत बैंक खाता, एक आपका आ जाता है आरडी जिसे बोलते हैं आवर्ती जमा खाता, और एक आपका आ जाता है एफडी जिसको बोलते हैं नियतावधि जमा खाता। तो ये चार प्रकार के खाते हैं जो भारत में बैंकों में खोले जा सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, भारत का केंद्रीय बैंक है? आरबीआई, एसबीआई, पंजाब बैंक या नाबार्ड बैंक? भारत का केंद्रीय बैंक, तो इसका राइट आंसर होगा आरबीआई, जिसको क्या कहते हैं? रिजर्व बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई। तो ये क्या है? भारत का केंद्रीय बैंक है। तो फ्रेंड्स, ये थे अपने आज के 21 प्रश्न। आई होप आप सबको अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और नीचे कमेंट करके बताएं कि आपको ये प्रश्न कैसे लगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।